Hello friends, welcome to my channel. तो गाइस, आज के इस वीडियो लेक्चर में जानेंगे कि अगर अपने फ्रेंड को happy birthday wish करना चाहते हैं तो क्या आपको happy birthday wish करनी चाहिए? तो जी नहीं दोस्तों, आप इसे हैप्पी बर्थडे नहीं कहेंगे। इसके जगह पर आप कई अलग विशेष कहेंगे, जिससे क्या होगा कि आपकी जो दोस्त है यानी कि आपकी जो फ्रेंड्स है वह आप में अधिक इम्प्रेस हो जाएगा। तो सो गाइस, हम चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो लेक्चर में हैप्पी बर्थडे विश करने के नए फ्रेजेस। तो सो फर्स्ट फ्रेजेस है कि अगर आप अपने फ्रेंड को विश करते हैं तो आपके हैप्पी बर्थडे के जगह पर ये विश करें। फर्स्ट है कि happy birthday to a friend who is always close to my heart. इसका मतलब होता है कि उस दोस्त को जन्मदिन की बधाई जो हमेशा मेरे दिल के करीब रहता है। यानी कि जो आपके फ्रेंड है वह आपके अधिक करीब करीबी है, तो फिर अपने फ्रेंड्स को इस तरीका के विश करें जिससे क्या हुआ कि आपकी फ्रेंड आप में इम्प्रेस हो जाएगा। तो सो नेक्स्ट फ्रेजेस है कि happy birthday enjoy your day my friend. इसका मतलब होता है कि जन्मदिन की बधाई, इस दिन का आनंद लो मेरे दोस्त। अपने दोस्त को इस तरीका की विशेष कर सकते हो हैप्पी बर्थडे के डे पर। सो नेक्स्ट है कि wishing you an awesome birthday, wishing you an awesome birthday. इसका मतलब होता है कि आपका यह जन्मदिन बहुत ही शानदार हो, यानी कि अगले पिछले साल से इस साल बहुत ही अच्छा जन्मदिन आप मनाएंगे। तो ये थी। सो नेक्स्ट फ्रेजेस है कि यानी कि नेक्स्ट विशेष यह है कि इससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। गाइस, अगर आप मॉम पर विषय जानना चाहते हैं, यानी कि अपने मॉम को हैप्पी बर्थडे विश करना चाहते हैं, या कहे तो हैप्पी बर्थडे का रिप्लाई अगर जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। सो हम नेक्स्ट फ्रेजेस की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट फ्रेजेस यह है कि thank you for always making me happy and happy birthday friend. अपने फ्रेंड को इस तरीका के विशेष करेंगे। इसका मतलब होता है कि मुझे हमेशा खुशियों देने के लिए, खुशियाँ देने के लिए धन्यवाद, जन्मदिन की बधाई हो दोस्त। अपने दोस्त को इस तरीका से बधाई देंगे इंग्लिश में, जो आपकी फ्रेंड आप में अधिक इम्प्रेस होगा और कहे तो लंबी समय तक आपकी दोस्ती बनी रहेगी। तो आप इस तरीका की विश ज़रूर करेंगे अपने फ्रेंड्स के बर्थडे पर।
सो नेक्स्ट है कि नेक्स्ट काफ़ी अच्छा विशेष है वो यह है कि on your birthday I wish you success and endless happiness. इसका मतलब होता है कि जन्मदिन पर हमेशा कामना करता हूँ कि आप सफल होवे और हमेशा खुश रहें। मैं आपके जीवन दिन पर शुभकामना करता हूं कि आप हमेशा खुश और पूरी लंबी समय तक आपकी खुशी बनी रहे। तो ये विशेष हुआ जो अपने फ्रेंड्स को विश कर सकते हो। सो नेक्स्ट विशेष यह है कि अपने फ्रेंड्स को यह विश करें कि happy birthday friends and have a nice day, यानी कि आपकी जन्मदिन आज पूरी खुशी और दिन से भर जाए, आपका दिन पूरी तरीक़ा से अच्छा हो। तो इस तरीक़ा के विशेष आप अपने फ्रेंड्स को कह सकते हैं, जो काफ़ी अच्छा विशेष थी। जो आज की इस वीडियो लेक्चर में इतना ही तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय बाय फ्रेंड्स।